YouTube app पर घंटी बजाओ और 101 india के सब नई स्टोरीज की अपडेट्स पाओ।
पर यार ये डाकू करता है क्या अभी?
चलिए। अरे यार, gang में शामिल होने के लिए सबसे पहले मर्डर करना पड़ेगा।
अल्लाह वे वो डरा है, वो मर गया।
Chambal घाटी, इंडिया का असली wild wild west. Madhya Pradesh, UP और राजस्थान के बीचों बीच ये जगह उतनी जंगली है जितनी की खूबसूरत। पर क्यों, ये जानने के लिए हम उसी नदी पर जा पहुंचे जहां से इस कहानी की शुरुआत हुई थी। मैं हूं doctor vc और यह है वो chambal नदी जिस पर इस इलाके का नामकरण हुआ। कहते हैं पचीसी में शकुनी के हाथों बदनाम होने के बाद द्रौपदी ने इस नदी और इसके पानी पीने वालों को श्राप दे दिया। ऐसा श्राप जो कभी मिटा ही नहीं। उस श्राप की वजह से इस नदी को गंगा और दूसरी नदियों की तरह ना तो कभी पूजा गया और ना ही इससे जुड़े कोई त्यौहार मनाए गए। इसकी झोली में जो गिरे वो थे मगरमच्छ, घड़ियाल, बीहड़ और बहुत सारे डाकू। आज भी जब लोग chambal का नाम लेते हैं तो किसी के दिमाग में ये नदी नहीं आती, पर जो आता है वो है बंदूकें, असला और खून खराबा। इसी खून खराबे को एक ज़माने में अंजाम देने वाले एक डाकू से मैं खाने पे मिलने जा रहा था, Ramesh Singh Sikarwar. 32 डाकुओं के gang के साथ sikarwar ने 70-80 के दशक में घाटी के शिवपुर इलाके में अपना आतंक फैला रखा था। 1984 में सरेंडर होने तक sikarwar की गिनती थी 29 डकैतियाँ, 100 किडनैपिंग और 52 मर्डर। पर जैसे ही मुझे लगा कि sikarwar ने मार काट छोड़कर सादा खेती बाड़ी वाला किसान जीवन अपना लिया है, मेरे डायरेक्टर ने यह कह डाला।
पर यार ये डाकू करता है क्या अभी?
So he when he surrendered, now he got a lot of land, and so he's farming. He was an elected official also in the village.
क्या बात कर रहा है, सब normal.
I won't say normal because just a few years back, he was involved allegedly in some murder case. So he just got out of jail recently, like a few years back.
Fuck. I don't want to like add to the list of dead people in Chambal, man. Good luck to me and the crew.
<laughs> And the crew.
रास्ते में मेरी तबीयत भी खराब हो चली थी। जुकाम और बुखार की दोहरी मार और हिंदुस्तान के सबसे आतंकी हथियारों में से एक से मुलाकात। दिन को मज़ेदार बनाने के लिए और क्या चाहिए।
Fuck, this daaku looks badass, bro. मेरा नाम VC है।
अच्छा,
हाँ नमस्कार साहब। नमस्कार नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार। एक मुझे भी दे दो बंदूक और ये गोली।
आप मतलब बंदूक हमारे लिए बहुत है, ये बंदूक लेना बहुत महंगा पड़ जाता है यार। तो परिवार छोड़ना पड़ता है, गांव छोड़ना पड़ता है, अलग ही देश बनाना पड़ता है, वो के लिए करना पड़ता है, अन्याय के विरोध में लड़ना पड़ता है। इसलिए तो मतलब ही बहुत है।
ठीक है, चलो चलो।
आप मंदिर में चलते हैं, आप अंदर। हाँ
आप मंदिर में आए।
chambal के ज़्यादातर डाकुओं की तरह sikarwar भी दुर्गा देवी के बहुत बड़े भक्त हैं और उन्हीं के मंदिर में मेरे स्वागत की तैयारी की गई थी।
मुझे जुकाम हो गया, थोड़ी चाय मिलेगी?
बिल्कुल चाय मिलेगी आपको, चाय मिलेगी, नाश्ता सब खाना।
थोड़ी chambal की चाय सुना है काफी अलग है यहाँ की चाय।
हाँ बिल्कुल chambal की चाय पियो। ये पानी इसके में जो है तामसी है, वो तामसी वो गुस्सा ही तत्काल मर्डर कर दिया।
तामसी मतलब क्या बात कर रहे हो, मुझे किसी का नहीं कर रहा है।
हाँ <laughs>
मर्डर करवा देने वाली चाय के बाद अब बारी थी गांव का सादा नाश्ता चखने की।
बहुत बढ़िया। क्या क्या है जी?
चावल ला।
दाल चावल रोटी।
हाँ दाल चावल रोटी सब, ये अपना सादा भोजन डेली का अपना ही ऐसे ले लो जी। रोटी ठीक रहेगी,
बदल क्यों दिया आपने?
हाँ
चिंता नहीं, सब बता देने के।
मैं बदल लूँगा आपसे, तो मैं ये बदल लूँगा।
हाँ
नहीं पर ये बदलते क्यों है?
बदल ले कारण अपना जी है, हो सकता है ये थाली मेरे लिए आई है, आप gang के हम लीडर हैं, आप सोचा अगर ये मर जाएंगे तो पूरी gang खत्म हो जाएगी।
कोई कछु मिला नहीं।
हाँ,
इसमें किसी ने अगर भोजन डाल दिया है जहर,
पॉइजन, जहर। हाँ
तो अपन बचेगा, हमारा कोई साथी तो मरेगा, अपने साथी तो दूसरा जाएगा तो।
हाँ।
और जब पेड़ कट कर डाल कहाँ से आएंगी फिर
हम खाना खा ही रहे थे कि पुलिस आ गई, पर बीते दिनों की तरह ये sikarwar के लिए जाल बिछाने नहीं बल्कि बंबई से आए हुए फिल्म क्रू को देखने आई थी।
आप बागी जो बने, ये आप कौन से सन में बने, कैसे बने?
जी। ये अपन 76 में बने हुए थे जी, अपने चाचा की वजह से बागी बनना पड़ा जी।
चाचा की वजह से। क्या किया था?
चाचा जी जमीन जायदाद का रट्टा था अपना आपस परिवार आपस में, इसकी भैंसों में गाय का, इसलिए वो हिस्सा नहीं देना, हमारे भाई से बेईमानी कर लेना,
अच्छा, आपके पिताजी से बेईमानी की।
हाँ इसलिए बागी बनना पड़ता मुझे।
हाँ,
वो जो भी बागी बनते हैं उसी अत्याचार से बागी बनते हैं जी।
तो आपने बंदूक उठानी पड़ी आप।
chambal के सभी डाकुओं में ये एक समानता थी। न्याय करने के लिए पुलिस की गैर मौजूदगी के चलते chambal के हालात इतने ख़राब हो गए कि sikarwar जैसे लोगों को लगा कि उनके पास कानून अपने हाथ में लेकर जल्लाद बनने के अलावा और कोई चारा नहीं था।
तो पहला मर्डर वो हुआ था तो गुलाब धाकड़ का।
अच्छा, और दूसरा?
इसके बाद में मर्डर जो है होते हैं तो 40-45 मर्डर हुए थे। gang में शामिल होने के लिए सबसे पहले मर्डर करना पड़ेगा था।
बिना मर्डर के आदमी कोई आएगा तो gang उसको नहीं रखा जाएगा। क्यों हो सकता है वो पुलिस से मिले के आया हो gang को नष्ट करने के लिए। पुलिस प्रशासन जो उसको पढ़ा के भेजी थी, gang में जाओ तुमको 2 लाख 10 लाख रुपए मिलेंगे, तुम्हारा लड़का पुलिस में भर्ती हो जाएगा।
तो पुलिस वाला कभी मर्डर करेगा नहीं।
पुलिस वाला मर्डर करता नहीं
आप थे अपने gang के गब्बर।
जी।
तो आपके gang का सांबा कौन था जो टीले पे बैठ के?
आपने gang का सामा काम प्रभु करते थे, प्रभु बैठे आपके पास में यही काम करते थे वो
तो आप टीले पे बैठ जाते थे
टीले बढ़ते भी कह दे कि लगाओ इसमें गोली, तो मैं मतलब बोली की गोली, इनने बोली और मैंने गोली दी।
और क्या बोलते थे इनको?
अल्लाह भाई बुढ़ा है वो मर गया।
मोटी मोटी रोटियां और घी से सनी दाल खाने के बाद टाइम हो गया था sikarwar के बाकी gang को मिलने का, जो उनके घर पे इकट्ठा हुए थे। और भाई साहब, क्या इंट्रोडक्शन मिला मुझे।
जी। बंसी कुशवाहा जी पुरैना, और ये अपने कल्याण सिंह तोमर जी जो है, हाकिम सिंह कुशवाहा, इनके बच्चे हैं, इनके बच्चे नाती इनके, ये दोनों भाई जी और जी खड़े हैं, दोनों भाई हैं ये।
बंसी बंसी कुशवाहा, हाँ, अच्छा, हाँ, ओके, हाँ, अच्छा जी,
इन्होंने ये तेलियों को मर्डर किया, तेलियों का राठौर बोलते हैं उनसे, इनकी जमीन पर कब्जा कर लिया उन लोगों ने, इसलिए दोनों भाइयों को मारा जी।
हाँ
बच्चा छोटा सब साथ में ले गए थे, उसकी जंगल में शादी की अपन लोगों ने वहीं
हाँ। इन सब के साथ आप बीहड़ में रहते थे, तो खाना वाना क्या करते थे, कैसे बनाते थे?
जी। जंगल में चल गए, आपको बताते हैं हम कैसे रुकते थे, क्या खाना खाते थे, आपको खिलवाते हैं, वहाँ चले गए। आप तो देखो जंगल में चले गए अंदर, हाँ आपको ट्रेनिंग देंगे, दिखाएंगे कि वो जगह कैसी है।
मुझे ट्रेनिंग दोगे मतलब? ठीक,
हाँ कोई मौका आया तो कब आपको बागी बनना पड़ा तो बेड़ में चल गए, आपको दर्शन कराते हैं, चलो आप चलते हैं, चलो।
बिल्कुल, चलो चले।
तो तय हो गया था ये देखने के लिए कि ये डाकू पुराने समय में कैसे रहते थे और क्या खाना पीना खाते थे। मैं दोपहर का खाना उनके साथ उनके पुराने जंगल के अड्डे पे खाने जाऊंगा। मेरे पास और कोई चारा भी तो नहीं था। डाकुओं के इलाके में तो वही चलता है जो डाकुओं की सरकार चाहती।
हाँ बेटा इस सामान को सब एक एक करके लोड करवा दो, पूरा सामान उठवा दो,
एक घंटे के अंदर अंदर ट्रैक्टरों का जुगाड़ हो गया और उनमें लादे गए बर्तन, खाना बनाने का सामान और बहुत से गांव वाले। मैंने देखा कि जब ये डाकू लोग हुक्म करते हैं तो चीज़ें ज़रा ज़्यादा तेज़ी से चलती हैं।
रखवा दिया।
आओ चलो बैठो गाड़ी में।
रिवाज के मुताबिक ऊपर वालों का जयकारा लगाने के बाद चल दी टोली जंगल की ओर। जैसे ही मैं इन लोगों के साथ थोड़ा घुल मिल रहा था, तभी sikarwar जी ने मुझे एक ऐसी बात बताई जिसे सुन के मुझे एहसास हो गया कि जिनके साथ मैं हंसी मजाक कर रहा था वो किसी ज़माने में इस देश के सबसे बड़े दरिंदों में से एक थे।
इसी क्षेत्र में एक दिन अपन यहाँ अपना कैंप लगा हुआ था, तो एक मारवाड़ी ने जाके पुलिस को मुखबरी दे दी उसने कि साहब यहाँ gang है, आप मारो, चलो हमारे साथ।
हाँ, अच्छा, हाँ
पुलिस लेके आ गया, वो पुलिस से गोली चल गई, मैं कैंप पर नहीं था, तो अपना एक साथ ही अपना मारा गया।
हाँ हाँ, ओ,
तो मैं शाम को उनके ठप्पड़ों में जाके पूरी जानकारी ली कि किसने गोली चलवाई है।
अच्छा,
तो पता लगे मारवाड़ियों ने गोली चलवाई है।
फिर
तो उसी रात को हमने 27 मारवाड़ी मारे थे उसी रात को जाके। क्षेत्र में पूरा भयभीत हो गया, प्रशासन पूरा हिल गया, ये क्या हुआ। बोल दिए इस तरह कोई हमारी मुखबिरी करेगा तो अब की 27 मारे 2700 मारूंगा सालों को।
उसके बाद किसी ने कुछ
इसके बाद कोई मुखबिरी करने को तैयार नहीं था।
मर्डर से शायद इन बागियों को कोई दिक्कत ना हो, पर शराब और लड़कियों से ये कोसों दूर रहना पसंद करते थे।
पानसिंह तोमार अपने लिए एक बार मिला था जंगल में, उनके साथ 6-7 आदमी थे, 8 आदमी। तो वो लोग रम की दारू पी रहे थे वो।
रम की दारू।
हाँ, उसको देख के मुझे बड़ा गुस्सा आया। मैंने कहा दादा आप उम्र में बड़े हो, आप बागी होते दारू पीते हो, आपको समझ नहीं आती, घर से दारू पीना कर रहे थे।
हाँ हाँ
उन्होंने कहा बेटा तुम जानते नहीं दारू दवा होती है, दवा नहीं होती है तो तुम्हारी मौत है तुम्हारी है।
हाँ।
तो वहाँ में 10-20 मिनट रुका, इसके बाद में बैठा भी नहीं, दारू को देख के मुझे बड़ा गुस्सा आ गया था।
जब आप लोग जंगल में रहते थे तो कभी ऐसा नहीं लगा कि यार लड़की भी होनी चाहिए?
हाँ जी,
क्योंकि एक तो जरूरत होती है ना आदमी की।
नहीं आप करें वो सही है, मतलब बागी जब होता है, बागी और बाबा जी, बाबा जी मतलब महात्मा, इन लोगों को मन पर कंट्रोल करना पड़ता है।
हाँ हाँ। तो ऐसे भी कोई होते होंगे डाकू जो भटक जाते होंगे।
भटक जाते मारे जाते हैं ना। जैसे कि अपने साथी थे वो यहाँ से पास एक गांव से, जहाँ गाँव पड़ता है, वहाँ से एक लड़की को पकड़ ले गए वो, उसके साथ गलत काम किया, उसको कैंप पे ले गए वो।
हाँ हाँ हाँ।
मैं पूजा कर रहा था तो मैंने देखा उसको, लड़की को, लड़की कैसी है, तो मुझे बड़ा गुस्सा आया। तो मैंने प्रभु से कहा, प्रभु ये लड़की कौन लाया? हमारे सरपंच चमार और रामदार रावत लेके आए। मैं लगा दो गोली लो सालम फटाफट। प्रभु ने गोली, दोनों गोली मार दी और लड़की को अपने घर भेज दिया।
दोपहर के खाने के साथ साथ हमें मॉरल साइंस के लेक्चर भी मिल रहे थे, <laughs> वो भी डाकुओं से। यही तो है घुमक्कड़ ज़िंदगी जीने के फ़ायदे। फाइनली सड़कें ख़त्म हो गईं और हमें बताया गया कि बाकी का रास्ता हम बिना गाड़ी के ही तय करेंगे। साथ ही साथ मुझे इस झुंड में <laughs> अपनी औकात का भी एहसास करा दिया गया।
मैं कर देता हूँ मदद में।
हाँ मदद करिए, ले जो हमारी पकड़ी ले जाती है अपने से करते हैं, वो सामान रहती है, सामान रख के चलो आप पूरा।
हाँ, पकड़ मतलब
आप हमारी अपहरण कर लिया, आपका अपहरण हो गया, अपहरण तुम्हारा
अपहरण।
आपने मेरा अपहरण किया।
कर लिया अपहरण। चलिए ये जंगल खो के लिए चलिए। अरे चुपचाप, अरे यार
हाँ। <laughs>
चलिए चलो सीधे।
मैं एक घने जंगल में घुसने जा रहा था, इंडिया के कुछ सबसे खूंखार डाकुओं के साथ, दोपहर के भोजन के बहाने। मेरे पास ना तो नेटवर्क था, ना ही कोई दवा दारू। मतलब अगर मैं गायब हुआ तो मेरे शुभ चिंतकों को ये भी नहीं पता होगा कि मेरी बॉडी को कहाँ ढूंढें। एटलीस्ट इतना पूछना तो बनता था कि एग्जैक्टली हम जा कहाँ रहे थे।
ये क्या जगह है भैया?
ये गांव मोरावन है, ये टिकटौली है। अब अपन ने इसमें जाना है अंदर। इनसे अपन जो खो बहुत लंबी चौड़ी है, इसी में आज रुकेंगे, आज यही खाना बनेगा।
हाँ,
jungle में मार्च करते हुए मुझे ये समझ में आने लगा था कि ये जगह डाकुओं के लिए इतनी सही कैसे रही होगी। यहाँ रास्ते तंग थे, ज़मीन रफ थी, लेकिन डाकुओं की पकड़ उस पर ऐसी थी कि वो आंखों पर पट्टी बांध कर भी रास्ता बता सकते थे। पुलिस के लिए भले ही jungle भूल भुलैया हो, पर इन डाकुओं के लिए वो उनका घर था। लगभग 2 घंटे चलने के बाद हम उस जगह पहुंच ही गए जहां कभी sikarwar और gang छुपा करते थे।
आवाज़ कहाँ से आ रही है पानी की?
आगे झरना है पानी का, इसमें अपन लोग यहाँ रुकते थे। देखो ये अपना घर है, ये जंगलों पर रुकते हैं तो जंगल जो बागियों की डकैतों की जगह यही है। अपना एक संतरी पहरेदार ऊपर बैठा हुआ है अभी, अगर पुलिस आती है तो वहां से वो फाड़ देगा, अपने लिए पता लग जाएगा, वो फाड़ देगा, वो नीचे आ जाएगा, वो अपन लोग सीधे निकल जाएंगे।
अभी? अच्छा
पुलिस अपना चाहे हजारों पुलिस हो अपना कुछ कर नहीं पाएगी। तो ये बागियों ऐसी जगह पर रहते हैं, ये घर है अपने।
अच्छा, हाँ
आओ दिखाते हैं आपके लिए। तो बनने आए,
आओ।
वहाँ गांव वालों का मेला लगा हुआ था और खाना इतना कि डाकुओं की पूरी फौज खा ले। ठीक उन्हीं पुराने दिनों की तरह जब डाकुओं के कैंप त्योहारों पर सैकड़ों लोगों को खाना खिलाते थे। खाने में क्या बना था ये बताने की जिम्मेवारी खुद sikarwar जी ने ली।
ये baati है, अभी ये घी में डालेंगे, ये खस्ता माल बन जाएगा, आप खाओगे तो ये कोई माल है।
हाँ,
यहाँ बागियों को देसी जो है घी के अलावा ना भिंडी तुरैया वगैरह जो jungle मिल नहीं पाती है, दाल baati मिलती है और ये सबसे आदमी पौष्टिक रहती है, ताकत बनाती है।
कुछ पछता। अच्छा, और क्या है जी पिटारे में?
ये दाल बन रही है अभी, तो ये baati के साथ में दाल खाई जाएगी।
हाँ, ये रंग इसका इतना लाल कैसे है?
लाल इसमें कलर मिर्ची डली हुई नहीं, हल्दी, वो मिर्ची जो है dakait ज़्यादा खाते हैं ताकि गुस्सा बना रहे, रोस रहे उसमें।
अच्छा, क्यों?
खाने की सिंप्लिसिटी पसंद से ज़्यादा ज़रूरत थी। भागते हुए ज़्यादा ऑप्शन तो थे नहीं डाकुओं के पास। जब आप दिन में 3 बार लोकेशन बदलते हैं और गांव वालों के दिए गए राशन पर आपको निर्भर रहना पड़ता है, तो आप अपने आप सादगी में राहत ढूंढ लेते हो। पर इसका मतलब ये नहीं कि daaku खाने के बाद मीठा नहीं खाते थे।
ये क्या है जी, पकौड़े टाइप?
ये पकौड़े टाइप जो है इसमें choorma के लड्डू बनेंगे, इसमें शक्कर डलेगी, काजू किशमिश बादाम छुहारे सब इसमें डल जाएंगे।
हाँ, क्या बात है, तो बाजार में नहीं मिलता ये।
जितनी मेवा है बाजार नहीं बना, बाजार में तो वो डालडा का बनता है, उससे आदमी बीमार होता है, गैस बन जाती, मर जाते हैं।
jungle की चढ़ाई या यूं कहूँ उतराई ने मुझे थका दिया था और ऊपर से देसी घी में बन रहे खाने की महक, बुखार और भूख, बड़ा ही जानलेवा कॉम्बिनेशन था।
sikarwar जी,
जी बोलो।
मैं तो आधा हो गया हूँ यहाँ चढ़ चढ़ के।
अरे भूख लगी आपको, मैं समझ रहा हूँ आपकी मैंने बात।
मैं इधर ही पत्ते की तरह कहीं मिलूंगा गिरा हुआ,
<laughs> नहीं नहीं, आपको खाना खिलवाते हैं, अब तैयार ला बेटा, 25 मिनट दाल गर्म गर्म पी लिए तो जुकाम सही हो जाएगा आपका।
कुछ खिला दो। हाँ ठीक,
ये baati है, baati आ गई।
baati आ गया। तो इतनी भूख लगी है, ऐसी खा जाऊंगा खाना। sikarwar जी, ये आपने सरेंडर कब किया था?
27/10/84 किया था।
क्यों किया सरेंडर? कब लगा कि भाई बहुत हो गया अभी?
और पूरे क्षेत्र की जनता ये कहने लगे भाई साहब वो 10 साल हो गए जंगल में रहते रहते, अब तो आप सरेंडर कर दो, हम लोग सब परेशान हैं। उधर मुख्यमंत्री मिल गए थे अर्जुन सिंह, उन्होंने बोला आपको जितनी सुविधा मैं सब सुविधा दूंगा, जमीन मिल जाएगी, rifle लाइसेंस मिल जाएंगे, बच्चों को नौकरी मिलेगी, आप सरेंडर कर दो आप।
Sikarwar ने सरेंडर करने से पहले सरकार के आगे 18 शर्तें रखी थीं, जो करते करते सरकार ने आखिर मान ही ली। मतलब आम के आम, वो भी गुठलियों के दाम। इससे पहले कि मैं Sikarwar से पूछता कि उन्हें अपने खून खराबे का कभी पछतावा हुआ है, कुछ ऐसा हुआ जो सिर्फ chambal घाटी में हो सकता है। उनके gang में से एक डाकू ने ऊपर पेड़ पर कुछ बंदर देखे और उन्हें अपनी बंदूक के धमाके से डराना मुनासिब समझा।
ऊपर कोई
एक सेकंड, एक
जानवर प्रेमियों के लिए संदेश, बंदर तो कोई नहीं मरा, लेकिन मेरे कान के पर्दों के साथ और बहुत कुछ फट गया।
और नहीं, और नहीं, और नहीं, thank you.
बंदर कैसे बजी है, मैंने जानी मारी ऐसी बजाओ।
तो Sikarwar जी, इतने सारे साल हो गए, मतलब छोड़े हुए आपको 32 साल हो गए, तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि मतलब आपको पश्चाताप हो कि मैंने क्यों मारा इतने लोगों को?
जी हाँ हाँ, नहीं वो नहीं होता है, वो इसलिए नहीं होता है, जो लोग मरे हैं उनके मरने से जनता गांव वाले जगह भाई साहब बहुत अच्छा मरा, और निर्दोष आदमी मरता है उसका दुख होता है।
निर्दोष आदमी मरा कभी?
एक आदमी मरा था उसका दुख होता है।
कौन था?
एक था एक उधर शिवपुरी जिले का, अपने gang वालों को प्यास लगी पानी पीने के लिए, रात का टाइम था, तो उसको ट्यूबवेल सो रहा था खटिया पर, उसकी बंदूक रखी थी, उनके पानी पिलवा दो, वो गाली देने लगा, बोले तुम कौन हो, ये कुआ है यहाँ तुम्हारे यहाँ कुआ, दुनिया पानी पीने आती है।
हाँ, अच्छा, हाँ, भगवान ने रखा। हाँ।
हाँ बेटा इसमें पानी है, पानी पीने आए, पानी पी हम तो निकले, हम कोई मतलब नहीं, नहीं यहाँ पानी मिलेगा किसी को। गोली दे मेरे बेटा तू मर जाएगा। मैंने उसकी rifle छीन ली, मैं आवाज़ बंद कर ले, वो गाली देने लगा। मैंने कि हम बागी हैं, बोले देखे बागी, मैं साले आवाज़ निकाला मार दूंगा मैं। बोले मार कैसे मारता है, तेरी माँ ने दूध पिला तो मार मुझे, तो उसने तत्काल गोली मार दी। और मरने के बाद में खुद दुख हुआ, मैं देखो इसका कहते हैं काल, वो साल अपने आप मर गया, उससे कोई दुश्मनी नहीं थी। कभी ऐसा आदमी मर जाए तो दुख होता है।
हालांकि Sikarwar gang जैसे खूंखार डाकुओं का टाइम खत्म हो चुका है, पर इसका मतलब ये नहीं कि chambal में अब डाके नहीं पड़ते। Sikarwar जी की माने तो आजकल के डाकुओं का बस हुलिया बदल गया है।
ये आज के ज़माने के डकैत कौन है?
आज ये जमाने डकैत तो सफ़ेद वर्दी वाले और खाकी वर्दी वाले दोनों डकैत हैं। सफ़ेद वर्दी वाले नेता लोग हैं बड़े, जो करोड़ों करोड़ों रुपए खा रहे हैं, करोड़ों अरबों घोटाले में जा रहे हैं, जेलों में जा रहे हैं। और दूसरे डकैत जो है सरकार द्वारा मान्यता लेके जो खाकी वर्दी पहन रही है, वो रोड पर खड़े होकर सरेआम लूट रहे हैं, मोटरसाइकिल लूट रहे हैं, ट्रक जा रहे हैं, ट्रकों लूट रहे हैं, बसों को लूट रहे हैं वहाँ से। और प्रशासन सब मौन बैठा हुआ है, उनके पास लाइसेंस है, लेकिन उन लोग कोई नहीं होता है।
बहुत बढ़िया जी, लड्डू तो लड्डू में फील है भाई, लड्डू में फील है।
लड्डू ठीक लगा आपको? हाँ हाँ,
शहरों में बोलते हैं फील है।
अंधेरा होना शुरू हो गया था और chambal में सनडाउनर के बाद तो खुद डाकू भी आपकी जिम्मेदारी नहीं लेते। पर इससे पहले कि हम बोरिया बिस्तर बांध के जंगल से निकलते, प्रभु सिंह ने डिसाइड किया कि वो हमें दिखाएंगे अपनी एक्टिंग का दम, जिसके बल पर वो कभी बसें लूटा करते थे।
जब मैं पकड़ करने जाता तो ऐसा भेष बना के पागल बन के और मैं जाता तो मेरे को गाड़ी में बैठा लेता ड्राइवर, और गाड़ी में बैठा के और मैंने रिवॉल्वर निकाले और कान पे लगा दी। अरे अरे मैं Ramesh Singh Sikarwar धुआं निकाल दूंगा। तो ड्राइवर की सीट हल गई और 2 किलोमीटर भीतर जंगल में और लेके चले गए और पकड़ करके और बाकी की बजा दे।
<laughs>
परफॉर्मेंस के बाद टाइम हो गया था जंगल को अलविदा कहने का।
बहुत धन्यवाद आपको। अब कभी बम्बई हमको ही घुमाओ यार।
बिल्कुल, आप जब मर्जी आइए, हम आपकी उतनी सेवा करेंगे जितनी आपने हमारी की।
हैं? हाँ अच्छा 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 अच्छा।
ऐसे लोगों को बाहों में भरकर अलविदा कहना जिन्होंने किसी ज़माने में अंधाधुंध खून किए हों, थोड़ा अजीब सा लगता है। लेकिन इन लोगों के साथ खाना खा के मुझे आखिरकार chambal के डाकुओं की मानसिकता में झांकने का मौका मिला। इनके लिए इनके अपराध अपने जैसे गरीबों पर हो रहे अत्याचार से लड़ने का एक तरीका थे। इन्हीं चीज़ों की वजह से chambal इतनी डरावनी जगह है। यहाँ हिंसा कोई बड़ी बात नहीं है, बल्कि जीने का एक जरिया है। अगले दिन मैं एक ऐसे आदमी से मिलने जा रहा था जिसका काम था chambal की इसी ट्रेडमार्क हिंसा को डाकुओं के खिलाफ इस्तेमाल करने का। एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट जिसके एनकाउंटरों की गिनती sikarvar की गिनती से दुगनी थी। एक बीमार आदमी के लिए ये सब कुछ ज़्यादा ही हो रहा था यार। तो मैंने डिसाइड किया कि चद्दर तान के सोना ही सही रहेगा। क्या पता कल शायद कफन सिलवाना पड़े।
हमारा खाना पसंद आया तो एक से एक इंडिया का लाल बटन दबाना और नहीं तो फिर गोली खाना।
मुझे माफ कर दो। <laughs> We are also on Facebook, Twitter, Instagram, and I might soon be in the grave if you don't subscribe. Watch more Dinner with the Dons on 101india.com.